युधिष्ठिर ने क्यों और क्या श्राप दिया था अपनी माता कुंती को। युधिष्ठिर ने युध के बाद अपनी मा कुंती को क्यों दे दिया था श्राप। महाभारत के अनुसार युधिष्ठिर ने अपनी मा कुंती को श्राप दिया था। युधिष्ठिर ने कहा था कि आज के बाद से कोई भी महिला कोई भी बात को गोपनिय नहीं रख पाएगी। युधिष्ठिर ने कुंती से कहा था कि उन्होंने इतनी बड़ी बात छिपा कर उन्हें अपने जेश्ट भ्राता का हत्यारा बना दिया। युधिष्ठिर ने क्रोध में आकर अपनी मा कुंती के साथ समस्त नारी जाती को श्राप दिया था। इतिहास के सबसे बड़्ध है युध महाभारत की कहानी तो आपने सुनी ही होगी। इसके तमाम पहलूओं, घटनाओं की छोटी-छोटी कई कहानिया हैं। पांडव और कौरवों के बीच धर्म और अधर्म को लेकर चले इस युध का परिणाम काफी भयानक था। भले ही इस युध में पांडव जीत गए थे, लेकिन युध के बाद उनकी दुनिया बदल चुकी थी। धर्मराज युधिष्ठिर और सर्वश्रेष्ट धनुर्धर अर्जुन सहित कई योध्धाओं ने इस युध में छलकपट का सहारा लिया। अठारह दिनों तक चलने वाले युध महाभारत में हर दिन कुछ न कुछ विशेश घटित हुआ जो लोगों के लिए आज भी शिक्षा, संदेश और उपदेश की तरह है। इस युध के अंत में युधिष्ठिर ने अपनी मा कुंती को श्राप तक दे दिया था। आईए बताते हैं पूरी कहानी। गंगा तट पर रहे पांडव। महाभारत के युध के बाद सभी मृत परिजनों और रिष्टेदारों का तरपन करने के बाद पांडव एक महीने तक गंगा तट पर रहे। धर्मराज युधिष्ठिर को देखने और उन्हें सांत्वना देने के लिए कई महान आरशी और संत के आने जाने का क्रम लगा हुआ था। इसी बीच नारद राशी भी युधिष्ठिर के पास गए और युधिष्ठिर की मनह स्थिती के बारे में पूछा। नारद ने युधिष्ठिर से प्रश्न करते हुए कहा कि हे युधिष्ठिर अपनी भुजाओं के बल और भगवान कृष्ण की कृपा से आपने इस युध में विजय प्राप्त कर ली। क्या पापी दुर्योधन को परास्त करने के बाद तुम प्रसन नहीं हो। मुझे आशा है कि शोक और विलाप आपको नहीं सता रहे हैं। जब युधिष्ठिर को पता चली सच्चाई। युधिष्ठिर ने उत्तर दिया कि वास्तव में मैंने कृष्ण की कृपा, ब्राह्मनों के आशीरवाद और भीम और अरजुन की शक्ती के आधार पर इस युध को जीत लिया है। फिर भी एक गहरा दुख है जो आज भी मेरे दिल में बैठा है। मुझे लगता है कि मेरे अपने लोब के कारण ही इतना बड़ी संख्या में स्वजनों का वध हुआ है। पुत्र अभिमन्यू की मृत्यू पर द्रौपदी का विलाप देख, मैं जीत को हार मानता हूँ। युधिष्ठिर ने कहा, इन सभी योध्धाओं के वध के बाद मुझे पता चला कि करण मेरा भाई था। तो मैं दुनिया को जीत सकता था। हावुक हो गए और उनके आंसू बहने लगे। तभी उनकी मा कुंती आगे आई और अपने पुत्र से बोली। युधिष्ठिर इस तरह से शोक मत करो। मैंने पहले करण को आपके साथ उसके रिष्टे के बारे में बताने की कोशिश की थी। सूर्यदेव ने भी उससे बात की। हालां की अपनी घनिष्ठ मित्रता के कारण कर्ण ने दुर्योधन का साथ नहीं छोड़ा। मा कुंती को दिया श्राप। मा कुंती की tवना की बातें सुनी तो युधिष्ठिर अपने क्रोध और शोक को शांत नहीं कर सके। धर्मराज युधिष्ठिर ने अपनी मा कुंती से कहा कि आपने इतनी बड़ी बात छिपा कर हमें अपने जेश्ट भ्राता का हत्यारा बना दिया युधिष्ठिर ने क्रोध में आकर अपनी मा कुंती के साथ समस्त नारी जाती को श्राप देते हुए कहा मैं आज समस्त नारी जाती को श्राप देता हूँ कि वे अब चाह कर भी कोई बात अपने हरदय में छिपा कर नहीं रख पाएंगी